तो चलिए दोस्तों, बात करने वाले हैं Aarti Industries लिमिटेड के बारे में। देखिए, इस कंपनी के अंदर रोज ट्रैपिंग का एक बड़ा खेल खेला जा रहा है। काफ़ी सारे लोग तो इस खेल को समझ चुके हैं और काफ़ी सारे लोग अभी भी इस खेल में लगातार उलझते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर आप एक महीने की यहाँ पे चार्ट पैटर्न देखेंगे तो स्टॉक के अंदर अब तक साढ़े सात परसेंट से ज़्यादा की गिरावट आपको देखने को मिली। छः महीने में स्टॉक लगभग बीस परसेंट से ज़्यादा की गिरावट यहाँ पे दिखा चुका है। अगर आप ऊपर के लेवल से कंपेयर करेंगे तो अब तक शेयर के अंदर छत्तीस परसेंट से भी ज़्यादा की गिरावट आपको देखने को मिली। देखिए, काफ़ी सारे लोग नए इस चैनल पर जुड़ चुके हैं तो काफ़ी सारे लोग तो यही सोच रहे होंगे कि शेयर क्यों गिर रहा है, आखिरकार वो क्या बड़ा कारण है कि शेयर के अंदर इस तरीके की लेवल हम लोगों को देखने को मिले, गिरावट हम लोगों को देखने को मिली। तो देखिए, अब तक इस कंपनी का हम लोगों को कंबाइंड बिजनेस देखने को मिला करता था। ये कंपनी स्पेशलिटी केमिकल्स का भी बिजनेस करती थी और इसके अलावा ये कंपनी फार्मास्यूटिकल का भी बिजनेस यहाँ पे करती थी। क्योंकि कंपनी ने डिसाइड किया कि Aarti Industries लिमिटेड का डीमर्जर यहाँ पे किया जाएगा और इसमें ये जो दोनों बिजनेसेस हैं इनको सेपरेट किया जाएगा। तो यहाँ पर जो फार्मास्यूटिकल का बिजनेस था वो इस कंपनी से अलग हो चुका है और खाली एक बिजनेस आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है, वो है स्पेशलिटी केमिकल्स का। अब यहाँ पर भी एक बड़ा क्वेश्चन है कि क्या स्पेशलिटी केमिकल्स के ऊपर दाव लगाया जा सकता है, मतलब इसके अंदर इतनी मजबूती है कि क्या ये शेयर को वापस से ऊपर की तरफ मूव कर सकता है। तो देखिए, उसके लिए आपको इस बिजनेस के बारे में समझना होगा। देखिए, ये स्पेशलिटी केमिकल्स होता क्या है, तो ये एक ऐसे केमिकल्स होते हैं जो कि विशेष गुणधर्म के आधार पर डिवाइड किए जाते हैं। आपने कुछ ऐसे प्रोडक्ट देखे होंगे जो कि चिपकने वाले होते हैं, तो जो चिपकने वाले प्रोडक्ट होते हैं उनके अंदर स्पेशलिटी केमिकल्स का प्रयोग यहाँ पे किया जाता है। अब क्या ऐसे प्रोडक्ट आपको लगता है कि आगे आने वाले दिनों के अंदर ख़त्म हो जाएंगे? इनका यूजेस तो लगातार लॉन्ग टर्म के हिसाब से बढ़ रहा है, पॉपुलेशन लगातार बढ़ रही है, तो नॉर्मल सी बात है ऐसे प्रोडक्ट भी लगातार बढ़ते रहेंगे। अब जो दूसरे आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, अब देखिए खेती के अंदर काफ़ी सारे केमिकल्स यहाँ पे प्रयोग किए जाते हैं, तो उसमें भी आपको स्पेशलिटी केमिकल्स का प्रयोग देखने को मिलता है। अब जो सफाई सामग्री होती है उसके अंदर भी काफ़ी सारे केमिकल्स का प्रयोग यहाँ पे होता है, उनमें भी स्पेशलिटी केमिकल्स का यूज़ होता है। अब देखिए, जो रंग होते हैं या फिर कलर, जो कलर आपने देखे होंगे उनके अंदर भी स्पेशलिटी केमिकल्स का प्रयोग किया जाता है। अब जो कुछ कॉस्मेटिक प्रोडक्ट होते हैं उसके अंदर भी स्पेशलिटी केमिकल्स का प्रयोग यहाँ पे किया जाता है, या फिर आपने कुछ सूंघने वाले प्रोडक्ट देखे होंगे उनके अंदर भी स्पेशलिटी केमिकल्स का प्रयोग किया जाता है। अब जो को, कुछ कॉमर्शियल गैस होती हैं वहाँ पर भी स्पेशलिटी केमिकल्स का प्रयोग किया जाता है। पेंट इंडस्ट्री के अंदर स्पेशलिटी केमिकल्स का प्रयोग किया जाता है। इन सारी चीज़ों को देखने और सुनने के बाद में एक चीज़ यहाँ से निकल कर आ रही है कि इन पर यानी कि स्पेशलिटी केमिकल्स पर काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज़ डिपेंड हैं। मैं एक पर्टिकुलर कंपनी की यहाँ पे बात नहीं कर रहा हूँ, काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज़ इन स्पेशलिटी केमिकल्स पर डिपेंड हैं। अगर ये नहीं होंगे तो फिर प्रोडक्ट की क्वालिटी के अंदर हम लोगों को वो शार्पनेस नहीं देखने को मिलेगी, वो सुधार नहीं देखने को मिलेगा। यानी कि काफ़ी सारी जो कंपनियां हैं वो इस स्पेशलिटी केमिकल्स के ऊपर डिपेंड है। अब यहाँ पे ये समझना ज़रूरी है कि वो कौन-कौन से सेक्टर हैं जिनके अंदर स्पेशलिटी केमिकल्स का प्रयोग किया जाता है। तो पहला तो आपको ऑटो सेक्टर के अंदर ही देखने को मिल जाएगा, उसके बाद में आपको एरोस्पेस सेक्टर के अंदर स्पेशलिटी केमिकल्स का प्रयोग होता हुआ दिखाई दे जाएगा। इसके बाद में फूड सेक्टर के अंदर स्पेशलिटी केमिकल्स का प्रयोग किया जाता है, कॉस्मेटिक सेक्टर के अंदर आपको स्पेशलिटी केमिकल्स का प्रयोग किया जाता है, यहाँ पे एग्रीकल्चर के अंदर आपको स्पेशलिटी केमिकल्स का प्रयोग किया जाता हुआ दिखाई देता रहेगा। यहाँ पे अगर देखा जाए तो जो क्लोथ्स वगैरह बनते हैं वहाँ पर भी स्पेशलिटी केमिकल्स का प्रयोग यहाँ पे किया जाता है। तो देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्पेशलिटी केमिकल्स, और आगे आने वाले दिनों के अंदर ये सारी चीज़ें आपको अगर लग रही हैं कि नहीं बढ़ सकती तो एक अलग बात है, अगर आपको ये लग रही हैं तो कि बढ़ सकती हैं तो फिर आप इस कंपनी के ऊपर लॉन्ग टर्म के हिसाब से दाव लगाकर चल सकते हैं। अब देखिए कंपनी के बिजनेस के बारे में तो हमने पढ़ लिया, लेकिन अगर हम शेयर के बारे में नहीं पढ़ेंगे, शेयर की चाल के बारे में नहीं पढ़ेंगे तो दोस्तों फिर मार खाने वाले हैं, क्योंकि ऐसा कभी भी नहीं है कि कंपनी अच्छी है तो उसके शेयर के अंदर गिरावट नहीं हो सकती है। यानी कि शेयर के अंदर कभी-कभी आपने देखा होगा कि बड़े खेल खेले जाते हैं, ट्रैपिंग का खेल होता है, काफ़ी सारे निवेशक लगातार खरीदारी करते रहते हैं, खरीदारी करते रहते हैं और शेयर लगातार गिरता चला जाता है, गिरता चला जाता है और एक ऐसे लेवल पर पहुंच जाता है जहां पर हमारी सारी उम्मीदें वो मिट जाती हैं। हम लोगों को ये लगने लगता है कि अब शेयर के अंदर बढ़त नहीं होगी और हम ट्रैप हो चुके हैं। फिर वो क्या काम करते हैं, उस कंपनी के जो शेयर हैं वो लॉस से ही बेचने लग जाते हैं। तो ऐसी स्थिति अब अगर आज हो चुकी है तो आगे नहीं होनी चाहिए। इस आदत को बदल डालिएगा। कोई भी कंपनी खरीदने जा रहे हैं, ये सोचिएगा कि अगर उसके शेयर के अंदर आपको गिरावट देखने को मिलती है तो मैं नीचे के लेवल पर भी तैयार रहूँगा उस कंपनी के अंदर खरीदारी करने के लिए। देखिए एक बेसिक सी चीज़ है, आप इस चीज़ को समझ जाइएगा कि अगर आप इस कंपनी के अंदर 100 शेयर्स खरीदने के बारे में सोच रहे हैं तो तुरंत अपने इन 100 शेयर्स को 10 से डिवाइड कर दीजिएगा। अब 10-10 करके 10 बार में आप इस कंपनी के अंदर खरीदारी कीजिएगा, तब देखिएगा कितना आनंद आएगा। और आपको ये भी पता चलेगा कि अगर शेयर नीचे के लेवल से रिवर्स होता है तो आपके अच्छे रिटर्न, आपको अच्छा मुनाफा भी देखने को मिलेगा। तो देखिए ऐसे करने वाले काफ़ी सारे निवेशक बाजार के अंदर हैं जो कि बीच-बीच में स्विंग ट्रेड का भी बड़ा आनंद उठाते रहते हैं, उनको बड़ा बेनिफिट भी देखने को मिलता है। हम लोगों को ये सारी चीज़ें पता है। अब यहाँ पे एक और क्वेश्चन है कि हमने अपने पोर्टफोलियो के अंदर 10 कंपनियाँ यहाँ पे शामिल कर रखी हैं। अब मानकर चले हो सकता है काफ़ी सारे लोगों ने अब तक Aarti Industries के अंदर खरीदारी नहीं की थी। अब अगर वो Aarti Industries को भी यहाँ पे जगह दे देते हैं तो ऐसे में दोस्तों आप मुझे एक बात बताइएगा कि इन 10 की 10 कंपनियों में से आप ये कैसे बताने वाले हैं कि ये तीसरे नंबर की कंपनी बढ़ने वाली है या फिर ये दूसरे नंबर की कंपनी गिरने वाली है। तो ये सारी चीज़ें तो हम लोगों को नहीं पता है। यहाँ पर हम लोगों को जो चीज़ पता है वो क्या है कि कंपनी अच्छी है, कंपनी का बिजनेस बढ़िया है, लॉन्ग टर्म के हिसाब से ग्रोथ होने वाली है। तो 10 कंपनी सेलेक्ट कर ली और उन 10 कंपनियों के अंदर थोड़े-थोड़े करके शेयर्स हमने खरीद दी हैं। अब अगर शेयर गिरेगा तो हम तैयार हैं स्टॉक के अंदर खरीदारी करने के लिए, और अगर शेयर ऊपर जाएगा तो हम वेट करेंगे।
देखेंगे कि कितना और ऊपर ये स्टॉक जा सकता है। तो जिस तरीके से स्टॉक गिर रहा है, यहाँ पर एक बड़ी अपॉर्चुनिटी इस कंपनी के अंदर लगातार काफ़ी सारे निवेशकों के लिए बन रही है, जो लोग कम कम करके इस कंपनी के अंदर खरीदारी कर रहे हैं। अदरवाइज जो अभी भी ये सोच रहे हैं कि मैं बल्क में माल इसके अंदर खरीद कर लॉन्ग टर्म के हिसाब से बड़ा मुनाफा जनरेट कर लूँगा, तो दोस्तों फिर तो ये ट्रैपिंग का खेल बाजार के अंदर बंद नहीं होने वाला है। फिर हम किसी न किसी लेवल पर ट्रैप हो जाएंगे। जो आज पाँच सौ अस्सी रुपये का शेयर है, आपको ये क्यों नहीं लग रहा है कि ये स्टॉक पाँच सौ भी जा सकता है? आप ये क्यों नहीं समझ रहे हैं? तो ये तो हमें समझ के चलना ही पड़ेगा। कम शेयर होंगे, ज़्यादा मुनाफा जनरेट कर सकते हैं, ज़्यादा शेयर्स होंगे, ज़्यादा मुनाफा जनरेट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हम लोग किसी न किसी लेवल पर ट्रैप हो जाएंगे। अब अगर ये भी माना जाए कि ये कंपनी हम लोगों को ट्रैप नहीं कर सकती, पाँच सौ अस्सी से स्टॉक के अंदर रिवर्सल आपको देखने को मिल जाता है, तो फिर इस कंपनी के अंदर ट्रैप नहीं होंगे तो फिर किसी दूसरी कंपनी के अंदर ट्रैप होंगे, तो वहाँ पर हम लोगों का पैसा फंस जाएगा। इसलिए इस आदत को बदल डालिएगा, थोड़े थोड़े करके बराबर एसआईपी इस कंपनी के अंदर चालू कीजिएगा। अभी भी कुछ बिगड़ा नहीं है और जो बिजनेस मैंने आपको बताया है ये सारा जो चीज़ है ये आगे आने वाले दिनों के अंदर बढ़ेगी और इसमें सिर्फ आपको एक चीज़ देने की आवश्यकता है, वो है समय। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इस कंपनी के अंदर एक साल का नज़रिया यहाँ से बनाकर चलते हैं, यानी कि जनवरी 2024 तक आप ये सोच लेते हैं कि मुझे इस कंपनी के अंदर बिल्कुल भी बिकवाली नहीं करनी है और मैं थोड़े थोड़े करके शेयर्स यहाँ पे खरीदता रहूँगा, तो कितना गेन आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। देखिए तीन लेवल मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ और ये जो सारे के सारे लेवल यहाँ पे निकल कर आए हैं ये टेक्निकल इंडिकेटर का यूज़ करके यहाँ पे बनाए गए हैं। तो यहाँ पे जो पहला लेवल आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है वो है एक हज़ार अठासी रुपये का, यानी कि एक साल का नज़रिया आप इस कंपनी के अंदर बनाकर चलते हैं तो हो सकता है, हो सकता है मे बी ये स्टॉक एक हज़ार अठासी रुपये पर आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई दे, यानी कि करंट लेवल से सतासी परसेंट की तेजी आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकती है। अब जो दूसरा लेवल है वो है आठ सौ रुपये का, यानी कि स्टॉक के अंदर अगर तेजी होती है तो नियर टर्म्स में आपको सैंतीस परसेंट का भी उछाल इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। अब इन्होंने तीसरा लेवल नीचे का बताया है, यानी कि पाँच सौ पचास रुपये तक भी ये स्टॉक हम लोग को नीचे जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो तैयारी कहाँ तक की करके चलनी है, पाँच सौ पचास तक की। और देखिए मैं तो यहाँ पे ये भी बात कहता हूँ कि पाँच सौ पचास रुपये तक की तैयारी मत करके चलिएगा, कम से कम चार सौ रुपये तक की तैयारी करके चलिएगा, तब और ज़्यादा मज़ा बाजार के अंदर आने वाला है कि शेयर गिर रहा है और आप ये कहेंगे कि और गिर जा। इसके अलावा दोस्तों एक बड़ा बदलाव इस कंपनी के अंदर रिसेंटली देखने को मिल रहा है और वो बदलाव है दोस्तों होल्डिंग क्वांटिटी के अंदर। देखिए कितना माल जो है डिलीवरी के अंदर जा रहा है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण सेगमेंट होता है। अभी अगर आप फ्राइडे का सेशन देखेंगे तो छः लाख का टोटल वॉल्यूम था, जिसमें से आधा यानी कि लगभग फिफ्टी परसेंट के आसपास तीन लाख की होल्डिंग क्वांटिटी यहाँ पे उठती हुई दिखाई दी। अब इससे ठीक एक दिन पहले का यानी कि थर्सडे का ट्रेडिंग सेशन अगर आप देखेंगे तो तीन लाख का वॉल्यूम आपको यहाँ पे देखने को मिला था, जिसमें केवल एक लाख की होल्डिंग क्वांटिटी यहाँ पे उठती हुई दिखाई दी थी। अब इसे आप कंपेयर कीजिएगा एक वीक के साथ में, तो एक वीक में चार लाख का टोटल वॉल्यूम था, दो लाख की होल्डिंग क्वांटिटी इसके अंदर देखने को मिली। अगर आप एक महीने का देखें तो पाँच लाख का था और दो लाख की ही होल्डिंग क्वांटिटी इसके अंदर उठती हुई दिखाई दे रही थी।
वैसे देखा जाए तो जो स्पेशलिटी केमिकल्स का ये पूरा आपको कारोबार सेगमेंट देखने को मिलता है, यहाँ पर कंपटीशन काफ़ी तगड़ा है और पिछले 10 सालों के अंदर जितनी भी आपको कंपनियाँ देखने को मिलती हैं, इन कंपनियों की सारी की सारी कंपनियों की सेल्स आपको बढ़ती हुई दिखाई दी हैं। पाँच बड़े प्लेयर मैं आपको बता देता हूँ। पहला प्लेयर है गुजरात फ्लोरो। मार्केट कैप के आधार पर अगर आप देखेंगे तो नंबर वन पे वो कंपनी दिखाई देती है। उसके बाद में Aarti Industries, Atul Industries, Vinati Organics company आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, नवीन फ्लो नवीन फ्लोरीन कंपनी आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। तो सारी की सारी कंपनियाँ ऐसी हैं जो कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से बढ़ने वाली हैं। तो ऐसा नहीं कि खाली हम लोग हम लोगों ने ही यहाँ पे शेयर्स खरीद रखे हैं, बाकी बड़े बड़े प्लेयर्स भी इन कंपनियों के अंदर फंसे जरूर होंगे। तो इसलिए पेशेंस के साथ में बने रहिएगा और सिर्फ गिरावट के बारे में सोचिएगा। इसके अलावा दोस्तों इस कंपनी ने एक बार स्टॉक स्प्लिट दिया था 2005 के अंदर, तब पुरानी फेस वैल्यू 10 की थी, अब नई फेस वैल्यू 5 की है। तो आगे आने वाले दिनों के अंदर स्टॉक स्प्लिट का भी बड़ा बेनिफिट इस कंपनी के अंदर मिल सकता है, तो उसके लिए इंतजार करना पड़ेगा। इसके अलावा अगर आप बोनस शेयर्स देखेंगे तो इस कंपनी ने कई बार हम लोगों को बोनस शेयर्स यहाँ पे दी हैं और इससे ये अंदाज़ा भी लगाया जा सकता है कि हो सकता है कि आगे आने वाले दिनों के अंदर ये कंपनी और बोनस शेयर्स यहाँ पे प्रोवाइड करे। अभी अगर आप देखेंगे तो रिसेंटली 2021 के अंदर इस कंपनी ने बोनस शेयर्स दिए थे, एक शेयर के बदले एक शेयर इस कंपनी के अंदर मिल चुका है। वही सारी चीज़ें आपको 2019 के अंदर भी देखने को मिली थी। 2004 के अंदर इस कंपनी ने बोनस शेयर्स यहाँ पे ऐलान किए। उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर ये कंपनी बोनस शेयर्स यहाँ पे दे चुकी है। देखिए बोनस के माध्यम से हम लोगों को शेयर्स मिल रहे हैं, चाहे स्प्लिट के माध्यम से मिल रहे हैं। जब हमारे शेयर्स बढ़ जाते हैं ना तो उसका बड़ा बेनिफिट हमें कहाँ देखने को मिलता है, डिविडेंड के रूप में। तो देखिए बराबर ये कंपनी हम लोग को डिविडेंड प्रोवाइड कराती रहती है। अगर आप लेटेस्ट देखेंगे तो 2022 के अंदर पाँचवें महीने में इस कंपनी ने डेढ़ रुपया प्रति शेयर के हिसाब से डिविडेंड का ऐलान यहाँ पे किया था। इससे पहले 2022 के अंदर ही ये कंपनी एक रुपया प्रति शेयर के हिसाब से डिविडेंड यहाँ पे दे चुकी है। 2021 के अंदर भी दो बार इस कंपनी ने डिविडेंड दिया, टोटल चार रुपया प्रति शेयर के हिसाब से यहाँ पे देखने को मिल रहा है। 2020 के अंदर इस कंपनी ने तीन बार डिविडेंड दिया, तो डेढ़ रुपया प्रति शेयर, एक रुपया प्रति शेयर और ढाई रुपया प्रति शेयर के हिसाब से दिया। तो देखिए डिविडेंड का एक लंबा इतिहास रहा है और ये कंपनी बराबर हम लोगों को डिविडेंड यहाँ पे प्रोवाइड करा रही है। तो उम्मीद करके यही चलेंगे कि अगर हम होल्ड भी हो चुके हैं तो कम से कम डिविडेंड तो इस कंपनी के अंदर हम लोगों को मिलेगा ही। दूसरी बात यह है कि जब आपने इस कंपनी का बिजनेस देखा तो आपको यहाँ पे ये सोच के चलना चाहिए कि अभी तो इस कंपनी का मार्केट कैप है ही कितना। देखिए आगे आने वाले दिनों के अंदर आपको ग्रोथ जरूर देखने को मिलेगी, मार्केट कैप भी बढ़ेगा। अगर आप टोटल वैल्यू देखेंगे तो इसके अंदर भी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। डेट अगर देखा जाए तो दो हज़ार सात सौ सड़सठ करोड़ का है और पिछले पाँच सालों के अंदर कमाल की सेल्स ग्रोथ देखने को मिल रही है सत्रह दशमलव दो परसेंट की। इसके अलावा अगर आप आर ओ सी और आर ओ ई देखेंगे तो ये भी मजबूत आपको दिखाई देंगी। डिविडेंड यील्ड पॉइंट सिक्स जीरो आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। डेट टू इक्विटी बैलेंस है, एक से कम होनी चाहिए। इसके अलावा कंपनी के पास में 4,507 करोड़ का रिजर्व भी आपको देखने को मिल रहा है। कंपनी की जो टोटल वैल्यू है वो तेईस हज़ार छः सौ अट्ठारह करोड़ की है।
अब यहाँ पर अगर आप नतीजों पर नज़र डालते हैं तो अभी देखिए क्वार्टर थर्ड के नतीजे डिक्लेयर नहीं हुए हैं, उसका उसका इंतजार यहाँ पे चल रहा है। तो अभी अगर आप देखेंगे तो क्वार्टर टू के अंदर सोलह करोड़ की सेल्स इस कंपनी ने रिपोर्ट की थी, जो कि पिछले वाले क्वार्टर से ज़्यादा ही दिखाई दे रही थी। पिछले साल की भी अगर आप बात करते हैं तो बारह सौ छप्पन करोड़ की थी, वहाँ से भी तेज़ी है। अगर आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो ये भी लगातार बढ़ रहा है। पिछले क्वार्टर में अगर आप देखेंगे तो दो सौ बयासी करोड़ का था, अभी घटकर दो सौ सड़सठ करोड़ के आसपास पहुंचता हुआ दिखाई दिया, लेकिन पिछले साल के मुकाबले हम लोग को कुछ ज़्यादा ही दिखाई देगा। अब जो कंपनी के मार्जिन हैं वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर कम हुए और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी गिरावट आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। मार्जिन का प्रेशर है इस कंपनी के ऊपर, जिसकी वजह से शेयर के अंदर आपको लगातार मुनाफा वसूली देखने को मिल रही है। इस चीज़ को भी सोच समझ के चलना होगा। अब अगर मुनाफा देखें तो 150 करोड़ का पिछले साल रिपोर्ट किया था, घटकर 124 करोड़ का यहाँ पे हो चुका है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर प्रॉफिट गिरा, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर मुनाफा यहाँ पे गिरता हुआ दिखाई दे रहा है। सेम वही अर्निंग पर शेयर के अंदर भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पर गिरावट देखने को मिली, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी अर्निंग पर शेयर टूटता हुआ दिखाई दिया। इसके अलावा जब हम इस कंपनी को लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखते हैं तो 2022 के अंदर इस कंपनी ने 7000 करोड़ की सेल्स यहाँ पर रिपोर्ट की थी। अब इससे पहले की अगर हम सेल्स देखेंगे तो ये कंबाइंड सेल्स हमें देखने को मिलेगी, क्योंकि कंपनी का बिजनेस कंबाइंड था। आपको इसमें फार्मास्यूटिकल का कारोबार भी देखने को मिल रहा है, स्पेशलिटी केमिकल्स का भी कारोबार आपको देखने को मिल रहा है। तो अब जो आगे हम लोगों को रिजल्ट देखने को मिलेंगे वो एक सही डेटा यहाँ पे डिफाइन करेंगे, लेकिन अब तक की अगर आप स्थिति देखेंगे तो मजबूती दिखाई देगी। बढ़ते हुए क्रम में आपको सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ रहा है, कंपनी के मार्जिन लॉन्ग टर्म के हिसाब से बढ़ते हुए दिखाई दिए। इसके अलावा अगर आप नेट प्रॉफिट भी देखेंगे तो नेट प्रॉफिट भी लॉन्ग टर्म के हिसाब से आपको मजबूत होता हुआ दिखाई देगा और कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर है ये भी लगातार लॉन्ग टर्म के हिसाब से बढ़ रहा है। इसके अलावा अगर आप इस कंपनी की बैलेंस शीट देखेंगे तो अभी रिसेंटली एक सौ इक्यासी करोड़ का शेयर कैपिटल आपको दिखाई दे रहा है। कंपनी के पास में 4,507 करोड़ का रिजर्व्स है, लॉन्ग टर्म के हिसाब से बढ़ा भी है। बोरोइंग की बात करते हैं तो दो हज़ार सात सौ सड़सठ करोड़ की यहाँ पे देखने को मिल रही है। कंपनी के टोटल एसेट लॉन्ग टर्म के हिसाब से बढ़ रहे हैं, लेकिन मार्च 2022 की तुलना में कुछ कम भी हुए, 8,641 करोड़ के आसपास निकल कर आए। ये वैल्यू पहले आपको 9,673 करोड़ रुपए देखने को मिला करती थी। इसके अलावा अगर निवेशकों का रुझान यहाँ पे देखा जाए तो प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है चवालीस दशमलव एक पाँच परसेंट की यहाँ पे देखने को मिल रही है। प्रमोटर्स के द्वारा क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर माल हल्का किया जा रहा है। यहाँ पे अगर आप एफ की होल्डिंग देखेंगे तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर गिरावट है। डीआईएस की होल्डिंग की बात की जाए तो इनकी तरफ से मुनाफा वसूली, सरकार का भी हिस्सा इस कंपनी के अंदर आपको देखने को मिल रहा है और रिटेल निवेशकों के द्वारा क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर खरीदारी की है। तो दोस्तों यही कहना चाहूँगा कि अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से प्लान कर रहे हैं इस कंपनी के अंदर निवेश के बारे में तो कम कम शेयर के साथ में शुरुआत करें और बराबर गिरावट की तैयारी करते चले जाएं, क्योंकि देखिए अभी स्टॉक गिर रहा है तो पैनिक का माहौल है और जब स्टॉक बढ़ना शुरू होगा तो हम लोग को यहाँ पर रुकना होगा और ये सारी चीज़ें एक न एक दिन हम लोग भूल जाएंगे। तो अभी मौके मिल रहे हैं गिरावट में, तो इस चीज़ को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, साथ में बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा। Thank you so much for watching.